आज की क्लास में हम ऑकलैंड की शिक्षा नीति पढ़ेंगे। ये कब आए, इन्होंने क्या कार्य किया शिक्षा के क्षेत्र में। पहला तो मैकाले के विवरण पत्र में घोषित शिक्षा नीति को बेंटिक ने स्वीकार कर लिया। अच्छा, हमने मैकाले का विवरण पत्र भी पढ़ा था और बेंटिक की शिक्षा नीति को भी पढ़ा था। आपने नोटिस किया होगा जो भी मैकाले ने सुझाव दिए थे सारा बेंटिक के शिक्षा नीति में था, मतलब उन्हें उसे पूर्णतः स्वीकार कर लिया था। उन्हें मैकाले का जो भी सजेशन था बहुत अच्छा लगा था। विवरण पत्र के प्रकाशन के तेरहवें दिन ही लॉर्ड बेंटिक ने त्याग पत्र दे दिया। अच्छा, जैसे ही वो पब्लिश हुआ बेंटिक का शिक्षा नीति, उसके तेरहवें दिन ही बेंटिक ने त्याग पत्र दे दिया था और तथा उन्हीं के स्थान पर लॉर्ड ऑकलैंड को नियुक्त कर लिया गया। तभी प्राच्यवादियों ने पुनः आंदोलन शुरू कर दिया क्योंकि वे मैकाले के विवरण पत्र से संतुष्ट नहीं थे। अच्छा, आपने मैकाले का विवरण पत्र मतलब हमने पढ़ा था और उसमें आपने नोटिस किया होगा कि सारी चीज़ें ब्रिटिशर्स के फेवर में थी या अंग्रेज़ों के हित में थी। और ये मतलब कॉमन सी नॉर्मल सी बात है कि भारतीय इस वजह से ज़रूर नाराज़ होंगे क्योंकि सब कुछ ब्रिटिशर्स के फेवर में उन्होंने कहा था। तो जैसे ही ऑकलैंड ने ज्वाइन किया ब्रिटिश सरकार को, फिर से विवाद चालू हो गया, प्राच्यवादियों ने आंदोलन शुरू कर दिए। विवाद की इस स्थिति पर ऑकलैंड ने लगभग चार वर्षों तक अध्ययन किया। चार वर्ष 1835 में आया था बेंटिक का जो आज्ञा शिक्षा नीति थी, और उसके मतलब लॉर्ड ऑकलैंड ने जैसे ज्वाइन किया उन्होंने फिर से अध्ययन करना स्टार्ट कर दिया क्योंकि आंदोलन हो रहे थे उनके खिलाफ, मतलब शिक्षा नीति के खिलाफ। तो उन्होंने अध्ययन किया कि ये क्यों हो रहा है, ये इतने नाराज़ क्यों है। तो चार वर्षों तक उनका अध्ययन चलता रहा, ठीक है। यह निष्कर्ष निकाला चार वर्षों के बाद कि इस विवाद का मुख्य कारण प्राच्य शिक्षा पर कम धन खर्च किया जाना है। ये डबल बार मैंने लिख दिया, आप एक बार कैंसिल कर दीजिएगा, ठीक है। धन का खर्च किया कम, उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला, निष्कर्ष निकाला कि जो प्राच्यवादी शिक्षा है या भारतीयों की शिक्षा है उस पे जो धन खर्च किया जा रहा है काफ़ी कम है, इसीलिए ये लोग इतने नाराज़ हैं। तो इनकी नाराज़गी दूर करने के लिए हमें शिक्षा पर अधिक धन खर्च किया जाए तो शायद प्राच्यवादी संतुष्ट हो जाए, ऐसा ऑकलैंड का मानना था।
ऑकलैंड ने 24 नवंबर 1839 को एक विवरण पत्र प्रकाशित किया जिसमें प्राच्यवादी शिक्षा के लिए धनराशि बढ़ा दी गई, जिससे विवाद समाप्त हो गया। ऑकलैंड ने वैसे भी कैलकुलेशन किया, जो पढ़ाई मतलब विचार विमर्श या फिर कह लो अध्ययन किया चार वर्षों तक, उन्होंने देखा कि शायद पैसे बहुत कम लगाए जा रहे हैं प्राच्यवादियों की शिक्षा पर, भारतीयों की शिक्षा पर, तो धनराशि उन्होंने बढ़ा दी और उसका ये रिजल्ट निकला कि भारतीय संतुष्ट हो गए और विवाद ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया था। ऑकलैंड ने निष्पादन सिद्धांत का समर्थक किया, समर्थन किया, सॉरी, ऑकलैंड भी निष्पादन, निस्पंदन, सॉरी, निस्पंदन सिद्धांत के समर्थक थे। इसको निस्पंदन सिद्धांत भी कहा जाता है, फिल्ट्रेशन थ्योरी भी कहा जाता है, छनन का सिद्धांत भी कहा जाता है। तो ऑकलैंड भी उसके समर्थक थे। उसने उस सिद्धांत को सरकारी शिक्षा के की नीति के रूप में घोषित घोष घोषित कर दिया गया। इस शिक्षा का परिणाम यह हुआ कि उच्च वर्ग का उच्च वर्ग शिक्षा का विकास तीव्र गति से हुआ, परंतु जनसाधारण की शिक्षा का बहुत नुकसान हुआ। निस्पंदन सिद्धांत हमने पढ़ा था, छनन का सिद्धांत, उसमें लिखा था कि उच्च वर्ग के लोगों को, मतलब राजा महाराजा और ब्रिटिशर्स को शिक्षा दी जाएगी और उनसे छन कर या फिर उनके संपर्क में आकर निम्न वर्ग अपने आप सीख जाएंगे पढ़ना लिखना और ज्ञान विज्ञान के बारे में, वो सब उनके संपर्क में आके या उनका अनुकरण करके सीख जाएंगे चीज़ें। तो इस तरह की शिक्षा नीति की वजह से जो जनसाधारण है या निम्न वर्ग के लोग हैं, उनका बहुत, उनकी शिक्षा का बहुत नुकसान हुआ था। ऑकलैंड की थ्योरी में बस इतना ही है आज के लिए, इतना ही।